So what's up guys, this is Varun Agarwal, you are watching Dynamic Info. Let's start the video. आज की जो हमारी सबसे पहले अपडेट आ रही है वो आ रही है बेंगलुरु से, जो कि मैंने आपको जैसे कल अपडेट दी थी कि बेंगलुरु में एक शख्स जिनका नाम अमित अग्रवाल है, इन्होंने अपने सबसे पहले तो पत्नी की हत्या करी और उसके बाद इन्होंने कोलकाता जाकर अपनी सास की हत्या करी और उसके बाद इन्होंने खुद भी सुसाइड कर लिया। उस केस से रिलेटेड एक अपडेट आया है जिसके हिसाब से ये जो शख्स हैं जिनका नाम अमित अग्रवाल है, इनकी उम्र बयालीस साल बताई जा रही है और इसी के साथ अमित अग्रवाल एक सीए थे, एक चार्टेड अकाउंटेंट थे और इसी के साथ इनका जो सुसाइड नोट है जिसमें इनका कन्फेशन भी इंक्लूडेड है, जिसमें इन्होंने अपना कन्फेशन भी किया हुआ है कि इनकी सास यानी कि इनकी मदर इन लॉ और इनकी वाइफ यानी कि इनकी पत्नी की हत्या इन्होंने ही की है। उस सुसाइड नोट की लेंथ तकरीबन सड़सठ पेज की है, यानी सिक्सटी सेवन पेजेस की उस सुसाइड नोट की लेंथ है, जिसमें यह भी मेंशन है कि इनका जो प्लान था अपने सभी इन लॉज को मारने का था, सभी इन लॉज को ख़त्म करने का था। फिलहाल अभी तो ये अपडेट्स आई हैं, बाकी फर्दर अपडेट जो भी इस केस पे आएंगे तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बाकी let me know आपके सोच इस केस के बारे में। और इसी के साथ हमारी जो दूसरी अपडेट आ रही है वो आ रही है सूरत से, जहाँ पे कांस्टेबल के खिलाफ एफआईआर केस दर्ज हो गया है। यहाँ पे सूरत में ये जो कांस्टेबल है इसका एक वीडियो वायरल हो रहा था, जिस वीडियो में ये जो कांस्टेबल है ये एक वुमेन स्टाफ को, जो कि एक केनरा बैंक की वुमेन स्टाफ है, उसको ये असॉल्ट करते हुए दिखते हैं उस वीडियो में। और उसके बाद जैसे ही वीडियो वायरल होता है तो इस कांस्टेबल को सस्पेंड कर दिया जाता है और उसके बाद इस केस पर फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण का भी एक बयान आया है, एक स्टेटमेंट आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इस केस की इन्वेस्टिगेशन बड़ी बारीकी से की जाएगी और पता किया जाएगा कि इस असॉल्टिंग के पीछे का कारण क्या है। बाकी let me know आप क्या सोचते हो कि ये जो असॉल्टिंग हुई है इसका कारण क्या है, इसके पीछे का जो कारण है वो आपको क्या लगता है। और इसी के साथ हमारा जो आज का तीसरा अपडेट आ रहा है वो आ रहा है Rohtak से, जो कि हरियाणा में स्थित है। Rohtak में आज 2.8 मैग्नीट्यूड का एक अर्थक्वेक आया है और इसी के साथ Rohtak में 1 जून से लेकर आज तक में यानी कि 24 जून तक में तकरीबन 8 अर्थक्वेक आ चुके हैं, जिन सभी की जो मैग्नीट्यूड की लेवल थी वो 1.8 मैग्नीट्यूड से लेकर 3 मैग्नीट्यूड तक की इनकी पावर थी। और इसी के साथ एक और छोटी सी अपडेट अर्थक्वेक से ही रिलेटेड, जैसे कि मैंने आपको कल के अपडेट में बताया था कि मिजोरम को 12 घंटे में 2 अर्थक्वेक का सामना करना पड़ा है और आज भी मिजोरम में एक अर्थक्वेक आया है जिसकी मैग्नीट्यूड है 4.1। तो ये कुछ अपडेट था अर्थक्वेक के बारे में जो कि Rohtak और मिजोरम में आया था। आज का जो हमारा चौथा अपडेट आ रहा है वो आ रहा है नंदलक विलेज से, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। नंदलक विलेज जो कि महाराष्ट्र के वसई में स्थित है, यहाँ पे एक कपल की शादी थी, जिस कपल में जो युवक थे उनका नाम एरिक लोबो है और इसी के साथ जो युवती उनका नाम मेरलिन है। और ये दोनों जो कपल हैं इन्होंने अपनी शादी के दिन 50 बेड हॉस्पिटल्स को दान किए हैं और इसी के साथ ऑक्सीजन सिलेंडर्स भी हॉस्पिटल को दान किए हैं, डोनेट किए हैं, जो कि इन्होंने किया है COVID-19 के पेशेंट्स के लिए। और इस वाक़या पर यानी कि इस इंसिडेंट पर जो एरिक लोबो है उनका ये कहना है कि एक नॉर्मल क्रिश्चियन शादी में तकरीबन 2000 लोग आते हैं और वो शादी तब तक पूरी नहीं होती जब तक उस शादी में वाइन और एक अच्छी क्वालिटी का खाना ना हो, जिसमें काफ़ी बड़ा खर्चा होता है। और इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि हम लोग अपनी शादी में कुछ अलग करें, कुछ अलग हट के करें। और मेरे लिए काफ़ी अच्छा स्टेप है, ये काफ़ी अच्छा स्टेप उठाया गया है, क्योंकि इस समय COVID-19 के समय, COVID-19 से जो महामारी फैल रही है, COVID-19 की वजह से जो हॉस्पिटल्स में जो बेड और ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी हो रही है, उसमें इनका एक थोड़ा सा योगदान काफ़ी लोगों को राहत दे सकता है। बाकी let me know आप क्या सोचते हो उस चीज़ के बारे में। और इसी के साथ हमारा जो आज का पांचवा अपडेट है वो है COVID-19 से रिलेटेड, इंडिया के COVID-19 अपडेट से रिलेटेड। तो पिछले 24 घंटे में यानी कल से लेकर आज तक में टोटल 15,968 यानी कि 15,968 केसेस और दर्ज हुए हैं COVID-19 के भाग में। और इसी के साथ टोटल जो इस समय इंडिया में केसेस हैं वो हैं 4,56,183 यानी कि 4,56,183 केसेस टोटल इस समय इंडिया में हैं। और इसी के साथ 2,58,684 यानी कि 2,58,684 लोग इस समय COVID-19 से रिकवर हो गए, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन कल से लेकर आज तक में जो मौत है उसमें भी काफ़ी उछाल आया है। कल जो मौतें 14,011 थीं वो आज बढ़कर 14,476 यानी कि 14,476 हो गई हैं। और इसी के साथ इंडिया में जो एक्टिव केसेस इस समय हैं वो हैं 1,83,022 यानी कि 1,83,022 केसेस इस समय इंडिया में एक्टिव हैं। तो ये तो रही बात COVID-19 के अपडेट से रिलेटेड इंडिया के बारे में। और इसी पॉइंट के साथ हमारी आज की वीडियो खत्म होती है। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए, ऐसे और अपडेट्स जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स एज अ नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिलती रहे। और इस वीडियो को जितना हो सके आप लाइक करें, इस वीडियो पे जितना हो सके आप इस वीडियो को शेयर करें, इस वीडियो पे कमेंट करें। आपके कोई भी क्वेश्चन है, सजेशन है, क्वारीज है, आप हमें ज़रूर बताएं, हम उस पर ज़रूर रिस्पॉन्ड करेंगे। और इसी के साथ हमारी सभी सोशल साइट्स की लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो उसको भी आप जाके ज़रूर फॉलो करें फर्दर अपडेट्स के लिए। और अब हम मिलेंगे आपसे कल कुछ नई news के साथ, कुछ बुरी news के साथ, कुछ अच्छी news के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and take care of your family. Bye.